हेलो मेरे प्यारे दोस्त, आज हम सुनेंगे एक नई कहानी, यह कहानी है कि कैसे हम किसी भी समस्या को सूजबूच से सुलजा सकते हैं, तो चलिए कहानी शुरू करते हैं एक किसान था, वह अपने खेतों में काम कर घर लोट रहा था, रास्ते में ही एक हलवाई की दुकान थी, उस दिन किसान ने कुछ जादा काम कर लिया था, और उसे भूख भी बहुत लग रही थी ऐसे में जब वह हलवाई की दुकान के पास से गुजरा, तो उसे मिठाईयों की खुश्बू आने लगी, वह वहाँ खुद को रोके बिना नहीं रह पाया, लेकिन उस दिन उसके पास जादा पैसे नहीं थे, ऐसे में वह मिठाई खरीद नहीं सकता था, तब वह कुछ दे किसान की मिठाईयों की खुश्बू का आनन लेते देखा, तब उससे किसान की खुशी देखी नहीं गई, वह किसान के पास गया, और बोला, पैसे निकालो, किसान हैरान हुआ, और बोला, कि मैंने तो मिठाई नहीं खरीदे, और नहीं चकी है, फिर पैसे किस बात के, हलव हलवाई बोला मिठाई के खुस्बू लेना मिठाई खाने के बराबर ही है तो तुम्हें इसके पैसे देने होंगे किसान पहले थोड़ा घबराया लेकिन फिर थोड़ी सूजबूस दिखाते हुए उसने अपनी जेब से कुछ सिक्के निकाले और उन्हें दोनों हाथों के ब किसान अपने रास्ते जाने लगा हलवाई बोला मेरे पैसे तो दो किसान ने कहा जैसे मिठाई की खुस्बू का आनन लेने मिठाई खाने के बराबर ही है वैसे ही सिक्कों की खनक सुनना भी पैसे लेने के बराबर ही है तो दोस्तों कई बार आपको जीवन में इस हलवाई के जैसे लोग भी मिल जाएंगे ऐसे में आप घबराएं नहीं सूजबूज से इन्हें जबाब दे और समस्या से इस किसान की तरह बाहर निकल जाएं ठैंक यू